क्या होगा अगर मैं चिप्स और पारलेजी के पेकेट को 1000 पिट गरे बोर्वेल के अंदर और नदी के पानी के अंदर डाल करके पूरे साथ दिनों के लिए छोड़ दूँ क्या चिप्स और पारलेजी पानी के अंदर भी सही सलामत रख पाएंगे क्योंकि इनके पेकेट एरटायट होते हैं तो चलो आज हम पता करके देखते हैं कि चिप्स के पेकेट के अंदर जो अबरी होती है वो चिप्स को सही सलामत रख पाती है या फिर नहीं इसके लिए मैं मार्केट से चिप्स और पारलेजी के पांचमाच वाले पेकेट खरीद लाया इन तेलियों को रखने के लिए मैंने कुछ इस तरह का तारो का जुगाड बनाया है जिनके अंदर मैं इने पेकेट्स को कुछ इस तरह से रखूँगा तो अब इन पेकेट्स को नदी और बोर्वेल के इंदर डालने चलते हैं तो अभी मैं आ चुकाँ नदी पर आप मैं एक चिप्स का पेकेट और एक पारलेजी के पेकेट को इस नदी के इंदर डालूँगा तो अब चलते हैं दूसरे वाले पेकेट्स को 1000 पिट गरे बोर्वेल के इंदर डालने हैं यहाँ पर भी मैंने एक पतर के साथ चिप्स और पारलेजी का एक एक पेकेट बांदी हैं चलो अब इसको भी डाल देते हैं इस बोर्वेल के इंदर तो अब साथ दिन बाद आ करके देखेंगे कि हमारी चिप्स और पारलेजी के साथ क्या हुआ हैं आप आटो साथ दिन बाद